स्वागत है दोस्तों आपका। दोस्तों आज हम बात करेंगे एक ऐसी स्कीम के बारे में जिसमें निवेश करके आप अपने लिए एक बढ़िया फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों आपको एक ऐसी स्कीम में निवेश करना बहुत ज़रूरी है जहां पर आप भविष्य के अपने लक्ष्य को पूरा कर सकें। घर खरीदना, कार खरीदना या फिर कोई और आपका जो बड़ा लक्ष्य है उसे आप पूरा करना चाहते हैं तो एक ऐसी स्कीम है जिसके अंदर आप थोड़े-थोड़े पैसे जमा करके भी एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं। आज हम एक ऐसी स्कीम के बारे में बात करेंगे जिसमें आप निवेश करके दो हज़ार रुपये महीना से एक बड़ा फंड तैयार कर सकते हैं बहुत कम टाइम में। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में इस स्कीम के बारे में पूरी डिटेल्स में बात करेंगे और साथ के साथ हम इसे कैलकुलेट भी करेंगे कि इसके अंदर अगर आप दो हज़ार रुपये महीना आज जमा करते हैं और पंद्रह साल या बीस साल के बाद आप कोई बड़ा लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं तो आपको कितने पैसे मिल सकते हैं, इसे कैलकुलेट भी करेंगे। अगर हम बात करें इस स्कीम के रिटर्न की तो इसका छः महीने का रिटर्न करीब बीस परसेंट का है। अगर एक साल की बात करें तो करीब बासठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट का रिटर्न है और जब से स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर अब तक इस स्कीम ने करीब पैंतीस पॉइंट नौ परसेंट का रिटर्न दिया है। दोस्तों ये काफ़ी बेहतरीन स्कीम है। जिस स्कीम की हम बात कर रहे हैं वो है एक म्यूचुअल फंड स्कीम जिसका नाम है Mirae Asset Focused Fund. दोस्तों म्यूचुअल फंड्स की स्कीम काफ़ी बेहतरीन होती है क्योंकि आजकल म्यूचुअल फंड्स की स्कीम में बहुत ज़्यादा पैसा लोग बना रहे हैं क्योंकि Share Market लगातार ऊपर की तरफ भाग रहा है। उसका फायदा सीधा सीधा यहाँ पर म्यूचुअल फंड स्कीम को होता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि म्यूचुअल फंड्स हमेशा ऐसे स्टॉकों में पैसा निवेश करते हैं जहां पर उन्हें ज़्यादा प्रॉफिट मिले। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं इस स्कीम की डिटेल्स, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट करेंगे। उससे पहले दोस्तों अगर आप किसी भी म्यूचुअल फंड्स में निवेश करते हैं तो आपके पास दो तरीके होते हैं। या तो आप SIP के थ्रू निवेश कर सकते हैं यानी सिस्टमिक इन्वेस्टमेंट प्लान के थ्रू, या फिर आप डायरेक्ट लमसम पैसे जमा कर सकते हैं। इन दोनों में दोस्तों काफ़ी फायदा आपको हो सकता है। SIP में भी दोस्तों एक और तरीका होता है टॉप अप का। जैसे अभी आपके पास एक हज़ार रुपये महीना SIP शुरू करना चाहते हैं और आप चाहते हैं छः महीने के बाद उस एक हज़ार रुपये को दो हज़ार रुपये करना, तो दोस्तों टॉप अप के थ्रू आप उस एक हज़ार रुपये को दो हज़ार रुपये में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी बेहतरीन ऑप्शन है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं इस स्कीम के बारे में, उसके बाद हम इसे कैलकुलेट करेंगे। दोस्तों इस स्कीम की रेटिंग फोर है और फंड साइज सात हज़ार बयासी करोड़ रुपए का है, यानी इतने पैसे लोगों ने इस स्कीम के अंदर निवेश किए हुए हैं। अगर एनएवी की बात करें यानी नेट एसेट वैल्यू की, तो ये बीस रुपये दो पैसे का है। दोस्तों एनएवी किसी भी म्यूचुअल फंड्स का एक यूनिट प्राइस होता है। जो पैसे आप इसके अंदर जमा करते हैं, जो करंट एनएवी चल रहा होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट अलॉट की जाती है। मिनिमम इसके अंदर आप एक हज़ार रुपये से SIP शुरू कर सकते हैं और लमसम आप इसके अंदर पाँच हज़ार रुपये से निवेश कर सकते हैं। दोस्तों म्यूचुअल फंड्स का जो पैसा है वो Share Market में निवेश किया जाता है। अगर हम बात करें इस स्कीम ने अपना पैसा किन शेयरों में निवेश किया है तो उसके अंदर ICICI bank, Infosys, HDFC, Reliance industry, Axis bank, Bharti Airtel, Maruti Suzuki, JK cement, Muthoot finance जो बेहतरीन कंपनी है उनके अंदर यहाँ पर आपका पैसा निवेश किया गया है।
दोस्तों अगर बात करें एक्सपेंस रेशियो की तो यह है 0.36% का, जो कि काफ़ी कम है। दोस्तों एक्सपेंस रेशियो किसी भी म्यूचुअल फंड्स का एक खर्चा होता है। जितने पैसे आप जमा करते हैं उसमें से जो करंट एक्सपेंस रेशियो होता है वो काटने के बाद जो करंट एनएवी चल रहा होता है उसके हिसाब से आपको यूनिट लॉट की जाती हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर दोस्तों फंड मैनेजर की तो गौरव मिश्रा इस फंड को मैनेज कर रहे हैं। और Mirae Asset फंड हाउस की बात करें तो इंडिया में तेरहवें नंबर पर इनकी रैंक है। इनके पास करीब सत्तर हज़ार करोड़ का एयूएम है, यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट, और कंपनी स्टार्ट हुई थी तीस नवंबर दो हज़ार सात में। दोस्तों ये तो बात हुई स्कीम की। अगर आप इस स्कीम में निवेश करते हैं और आने वाले टाइम में दोस्तों ये स्कीम यहाँ पर आपको तीस परसेंट भी रिटर्न देती है तो आपको कितने पैसे मिलेंगे, अब इसे हम कैलकुलेट कर लेते हैं। दोस्तों एक बात और आपको ध्यान रखनी है, किसी भी म्यूचुअल फंड्स में निवेश करने के लिए आपके पास कई तरीके होते हैं। एक ऐसा भी तरीका है जिससे आप निवेश करके तुरंत निवेश करने के बाद डेढ़ परसेंट का प्रॉफिट पा सकते हैं। वो क्या तरीका है उसे हम वीडियो के आखिर में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर इसे कैलकुलेट कर लेते हैं। दोस्तों इस स्कीम के अंदर अगर आप यहाँ पर सिर्फ दो हज़ार रुपये महीना निवेश करते हैं और ये स्कीम यहाँ पर आपको तीस परसेंट भी रिटर्न देती है आने वाले टाइम में, तो यहाँ पर दोस्तों आपके पास पाँच साल में एस्टिमेटेड रिटर्न जो होगा वो करीब एक लाख अट्ठावन हज़ार सात सौ तिरासी रुपये का होगा। और पाँच साल में आप यहाँ पर एक लाख बीस हज़ार रुपये जमा करेंगे और आपके पैसे की वैल्यू जो होगी पाँच साल के बाद वो दो लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ तिरासी रुपये की होगी। दोस्तों एक बात और आपको ध्यान रखनी है, म्यूचुअल फंड्स में जो पैसा आप निवेश करते हैं उसका कोई भी लॉक इन पीरियड नहीं होता है। उस पैसे को आप एक साल बाद, दो साल बाद या फिर जब भी आप चाहें यहाँ से निकाल सकते हैं। दोस्तों इस SIP को दो हज़ार रुपये महीना की को अगर आप दस साल के लिए करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो बारह लाख पैंसठ हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये का होगा। दो लाख चालीस हज़ार रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की जो वैल्यू होगी दस साल के बाद वो पंद्रह लाख पाँच हज़ार तीन सौ अड़सठ रुपये की होगी। अगर आप इस SIP को पंद्रह साल के लिए कंटिन्यू रखते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो करीब पैंसठ लाख बयालीस हज़ार सतासी रुपये का होगा। तीन लाख साठ हज़ार रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की टोटल वैल्यू जो होगी वो उनहत्तर लाख दो हज़ार सतासी रुपये की होगी। दोस्तों इस SIP को अगर आप बीस साल के लिए कंटिन्यू रखते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो तीन करोड़ एक लाख छियासठ हज़ार पाँच सौ तेरह रुपये का होगा। बीस साल में चार लाख अस्सी हज़ार रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की जो टोटल वैल्यू होगी बीस साल के बाद वो तीन करोड़ छः लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ तेरह रुपये की होगी। दोस्तों अगर आप इस SIP को पच्चीस साल के लिए कंटिन्यू रखते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा तेरह करोड़ पैंतालीस लाख सोलह हज़ार नौ सौ सत्तानवे रुपये का होगा। छः लाख रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की जो वैल्यू होगी पच्चीस साल के बाद वो तेरह करोड़ इक्यावन लाख सोलह हज़ार नौ सौ सत्तानवे रुपये होगी। दोस्तों अगर आप इस SIP को दो हज़ार रुपये महीना की को तीस साल के लिए करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो उनसठ करोड़ चालीस लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ इकसठ रुपये का होगा।
सात लाख बीस हज़ार रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की जो टोटल वैल्यू होगी वो उनसठ करोड़ सैंतालीस लाख पैंसठ हज़ार एक सौ इकसठ रुपये की होगी। दोस्तों अगर आप दो हज़ार रुपये महीना SIP शुरू करते हैं लंबे टाइम में अपने बच्चे की शादी या फिर किसी और बड़े लक्ष्य के लिए, तो यहाँ पर बहुत आराम से उसे हासिल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लमसम इसके अंदर चालीस हज़ार रुपये जमा करते हैं, इसका जो रिटर्न है वो करीब पैंतीस परसेंट का है, लेकिन आने वाले टाइम में अगर ये तीस परसेंट भी रिटर्न देता है तो यहाँ पर आपको पाँच साल में एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो एक लाख आठ हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये का होगा। चालीस हज़ार रुपये जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपके टोटल वैल्यू जो होगी पैसे की वो एक लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपये की होगी। दोस्तों अगर आप इस चालीस हज़ार रुपये को दस साल के लिए निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो पाँच लाख ग्यारह हज़ार चार सौ चौंतीस रुपये का होगा। जो चालीस हज़ार रुपये आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो टोटल पैसे मिलेंगे वो पाँच लाख इक्यावन हज़ार चार सौ चौंतीस रुपये होंगे। दोस्तों अगर आप इस चालीस हज़ार रुपये को यहाँ पर पंद्रह साल के लिए जमा करते हैं तो यहाँ पर आपकी एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो करीब बीस लाख सात हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये का होगा। चालीस हज़ार रुपये जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको बीस लाख सैंतालीस हज़ार चार सौ छत्तीस रुपये मिलेंगे। अगर आप इस चालीस हज़ार रुपये को बीस साल के लिए जमा करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो पिछहत्तर लाख इकसठ हज़ार नौ सौ छियासी रुपये का होगा। चालीस हज़ार रुपये जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको छिहत्तर लाख एक हज़ार नौ सौ छियासी रुपये मिलेंगे। अगर आप दोस्तों इस स्कीम में पच्चीस साल के लिए चालीस हज़ार रुपये जमा करते हैं तो यहाँ पर आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो दो करोड़ इक्यासी लाख पिचासी हज़ार छः सौ चालीस रुपये का होगा। चालीस हज़ार रुपये इसके अंदर आप जमा करेंगे और आपके पैसे की टोटल वैल्यू जो होगी वो दो करोड़ बयासी लाख पच्चीस हज़ार छः सौ चालीस रुपये होगी। दोस्तों अगर इस चालीस हज़ार रुपये को अगर आप यहाँ पर तीस साल के लिए जमा करते हैं तो आपको एस्टिमेटेड रिटर्न जो मिलेगा वो करीब दस करोड़ सैंतालीस लाख उनसठ हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये का होगा। चालीस हज़ार रुपये जो आपने जमा किए हैं उन्हें मिला के आपको जो पैसे मिलेंगे तीस साल के बाद वो दस करोड़ सैंतालीस लाख निन्यानवे हज़ार आठ सौ छब्बीस रुपये होंगे। तो दोस्तों इसके अंदर निवेश करके आप एक बढ़िया फंड तैयार कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि Mutual Funds के अंदर निवेश कैसे करना है, तो उसके लिए आपके पास तीन तरीके होते हैं। या तो आप ब्रोकर के थ्रू निवेश कर सकते हैं, या फिर डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट से निवेश कर सकते हैं, या फिर घर बैठे मोबाइल ऐप के जरिए निवेश कर सकते हैं। अगर आप ब्रोकर के थ्रू निवेश करते हैं तो आपको डेढ़ परसेंट का चार्ज एक्स्ट्रा देना होता है, ब्रोकरेज चार्ज। लेकिन अगर आप घर बैठे ग्रो के थ्रू या फिर ZERODHA के थ्रू Mutual Funds में निवेश करते हैं तो यहाँ पर आपको कोई भी चार्ज नहीं देना होता है और डेढ़ परसेंट जो आप ब्रोकर को देते हैं वो सीधा सीधा फायदा आपको हो जाता है। तो दोस्तों इसका लिंक भी हमने दोनों ऐप का नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, इस पर क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा के इस फंड के अंदर निवेश करके अपने लिए एक बढ़िया फंड तैयार कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।